यह video science class ten electricity numericals का हमारा नेक्स्ट पार्ट है। तो इसके पहले आप 10 पार्ट्स को ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि 10 पार्ट्स में मैंने आपको बहुत सारे NUMERICALS पढ़ाए हैं। तो यहाँ यदि आपने 10 पार्ट्स देख लिया उसके बाद ही ये वीडियो आप देखिए, ये आप इंश्योर कर लीजिए, तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगा। तो चलिए हम लोग एक एक क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन को बनाने के पहले मैं बता दूं, मैंने बहुत सारे फॉर्मूले आपको पढ़ा दिए हैं। तो हम लोगों ने शुरू कहाँ से किया था? हम लोगों ने शुरू किया था सबसे पहला I is equal to Q by T मैंने पढ़ाया था, और दूसरा मैंने पढ़ाया था Q is equal to क्या होता है, एन ई। इसके बाद मैंने पढ़ाया था V is equal to W by Q, फिर हम लोगों ने पढ़ा था V is equal to I R, फिर हम लोगों ने पढ़ा था R is equal to rho L by A। इसके बाद हम लोग पढ़े थे कि ये जो कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस है तो सीरीज में होता है, तो R is equal to R one plus R two plus इस प्रकार से। और जब ये पैरेलल रेजिस्टेंस था तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम लोग निकाल रहे थे, तो इस प्रकार से इफेक्टिव रेजिस्टेंस तो one by R is equal to one by R one plus one by R two plus इस प्रकार से हम लोगों ने पढ़ा था। और इसके बाद नेक्स्ट हम लोगों ने पढ़ा था H is equal to I square R T, और फिर हम लोगों ने पढ़ा था P is equal to V I। तो यहाँ तक हम लोगों ने फॉर्मूले पढ़ लिए हैं और इन सारे टॉपिक से अलग-अलग करके टेन वीडियोस मैंने बनाए हैं या उससे भी ज़्यादा वीडियोस होंगे, तो आप उन सारे वीडियोस को देख लीजिए। उसके बाद यदि आप यहाँ पढ़ेंगे तो आपको सब समझ में आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला question, a piece of wire of resistance R is cut into five equal parts. तो इसी प्रकार के क्वेश्चन को मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा इस प्रकार के क्वेश्चन को मैंने आपको बताया था कि ये पीस ऑफ वायर है। मान लीजिए कि ये पीस ऑफ वायर है, यहाँ से यहाँ तक पीस ऑफ वायर है, इसका लेंथ क्या है एल, और इसका रेजिस्टेंस क्या बोल रहा है आर। अब यहाँ पर यदि इसको पांच भागों में बांट दिया जाए और इक्वल पार्ट्स में, तो one two three four and five, तो ये पांच इक्वल पार्ट्स हो गए। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये जो लेंथ हो गया, यदि यहाँ से यहाँ का बात करें तो ये एल बाय फाइव हो गया। और आप जानते हैं कि जो रेजिस्टेंस होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ का। इसका मतलब यदि लेंथ बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा और लेंथ घटेगा तो रेजिस्टेंस भी घटेगा। और साथ ही एक बात और मैंने बताया था कि यहाँ पर ये जो लेंथ बढ़ना या घटना चाहिए तो उसमें ये मटेरियल का जो मोटाई है या फिर बोले क्रॉस सेक्शन के एरिया है, ना बढ़ना चाहिए ना ही घटना चाहिए। तो यहाँ पर ऐसे ही बोला गया कि इसको यदि काट के हम लोगों ने छोटे-छोटे पांच पार्ट्स बनाए हैं तो यहाँ पर ना इसका मोटाई बढ़ेगा ना ही घटेगा। इसका मतलब आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा एल। तो यहाँ पर यदि लेंथ पाँच गुना कम हुआ है तो आर भी क्या हो जाएगा, आर बटा पाँच हो जाएगा। इसका मतलब प्रत्येक भाग का रेजिस्टेंस क्या हो गया, आर बटे पाँच, या फिर बोलेंगे आर अपॉन फाइव। तो यहाँ पर अब क्या बोल रहा है, this parts are then connected in parallel. तो इनको क्या कैसे जोड़ दिया गया है, पैरेलल में इस प्रकार से कॉम्बिनेशन कर दिया गया है। तो ये मैंने आपको बताया था कि चार इक्वल पार्ट्स वाला मैंने क्वेश्चन आपको बताया था, आपको याद होगा। तो ये थोड़ा सा ड्राइंग यदि सही नहीं बन रहा है तो आप इसको सही कर लीजिएगा। तो मैंने आपको चार में बताया था कि किस प्रकार से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पांच पैरेलल में यदि हम लोग जोड़ देंगे तो ये क्या हो गया, आर अपॉन फाइव, फिर सब आर अपॉन फाइव हो जाएगा, आर अपॉन फाइव हो जाएगा, आर अपॉन फाइव हो जाएगा, आर अपॉन फाइव हो जाएगा। और इसका जब हम लोग इफेक्टिव रेजिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे तो यदि मान लीजिए कि नया जो रेजिस्टेंस है उसको हम लोग आर डैश माने तो वन अपॉन आर डैश हम लोग लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two, और ये पाँच तक है तो इसी को हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं यहाँ पर। ये पैरेलल कॉम्बिनेशन मैंने आपको पढ़ा दिया है, तो पीछे के सब वीडियोस को आपने देखा है तभी इस वीडियो को पढ़िए, अन्यथा ये कोई आपको फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो one, one upon R dash हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, ये आर पुराना रेजिस्टेंस हो गया और आर डैश हम लोग नया रेजिस्टेंस इस भाग का निकाल रहे हैं, एक ये जो पाँच जोड़ रहे हैं उसका निकाल रहे हैं, तो आर बटा फाइव लिख देंगे, प्लस इस प्रकार से पाँच हम लोग कर देंगे, plus one upon R upon five, one upon R upon five, इस प्रकार से हम लोग कर देंगे। अब जब आप इसको जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पाँच ऊपर चला जाएगा तो फाइव इस प्रकार से five upon R plus five upon R plus five upon R plus five upon R हो जाएगा। और यदि आप जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नीचे आर हो गया और ये क्या हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन आर। तो ये जो आर डैश हो गया वन अपॉन आर डैश, तो ये क्या हो गया ट्वेंटी फाइव बटे आर हो गया। और यदि हम लोग आर डैश करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आर अपॉन ट्वेंटी फाइव। इस प्रकार जी जो पुराना रेजिस्टेंस है उससे जो नया रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, पच्चीस गुना कम हो जाएगा। तो यहाँ पर यही क्वेश्चन पूछ रहा है, if the equivalent resistance of this combination is R dash, जो नया रेजिस्टेंस है वो आर डैश है तो वो कितने बराबर होगा, then the ratio of R by R dash, यानी कि आर बाय आर डैश बोल रहा है तो हम लोग इसको कर सकते हैं, आर को ऊपर ले जाएंगे तो आर बाय आर डैश ऐसे कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव अपॉन वन। तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन वन। तो आप देख सकते हैं वन अपॉन ट्वेंटी फाइव है, वन अपॉन फाइव है, फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन वन ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो आर अपॉन आर डैश यहाँ आप देख सकते हैं आर अपॉन आर डैश हो जाएगा तो ट्वेंटी फाइव ऊपर चला जाएगा, तो यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अब आप यहाँ पर दूसरा प्रश्न देख सकते हैं, which of the following terms does not represent electric power in a circuit. ये I square R, I R square, V I और वी स्क्वायर अपॉन आर। तो इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, तो इसको मैंने बहुत डिटेल में आपको बताया था। P is equal to V I, अभी मैंने तुरंत आपको फॉर्मूला बताया। तो P, P is equal to क्या होता है, वी आई, और इसी P is equal to V I से हम लोग बहुत सारे फॉर्मूला को बनाते हैं। P क्या है, पावर है यहाँ पर। तो पावर पे मैंने बहुत अच्छा से आपको समझाया भी है, इसको डिराइव करना भी सिखाया है। तो ये P is equal to V I, इसका मतलब ये तो सही है आपका, अब हम लोगों ने बहुत सारे फॉर्मूले को पढ़ रखा है, तो हम लोगों ने क्या पढ़ाया है, V is equal to I R. तो यहाँ पर V is equal to I R है, तो इसको हम लोग यहाँ पर अब मान रखेंगे तो V is equal to क्या है, I R. तो V के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, I R into I. ये I यहाँ पे आ गया और इसके लिए I R आ गया, तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर. तो इसका मतलब आई स्क्वायर आर कहीं भी है क्या, तो आई स्क्वायर आर है, इसका मतलब ये भी सही है। अब हम लोग देख लेते हैं तीसरा, तो यहाँ पर आई स्क्वायर आर हो गया, तो आई क्या होता है, V upon are हो जाएगा। यहाँ से आई को निकालेंगे तो V upon क्या हो जाएगा, आर. तो यहाँ यदि इसका मान हम लोग रख देंगे तो ये हो जाएगा V square upon R square into R. तो ये आर से आर कट गया, तो we square upon are. तो ये we square upon are ये भी आपका सही है, और ये आई स्क्वायर आर यानी कि ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये पावर का फॉर्मूला नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया आपका कि यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछ रहा है which of the following, which of the following terms does not represent electric power in a circuit, तो ये है I R square, ये रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, an electric bulb is rated 220 volt and 100 watt. तो यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन लिया, लिखा हुआ है। अब बोला जा रहा है कि when it is operated on 110 volt, यदि इसी बल्ब को 110 वोल्ट पर ऑपरेट किया जाएगा the power consumed will be, तो पावर निकालना है। तो यहाँ पर आप दो इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। सबसे पहला V यहाँ पर दिया है, V1 भी लिख सकते हैं यहाँ पर। V1 क्या हुआ है आपका 220 वोल्ट लिखा है और पावर क्या लिखा है यहाँ पर 100 वाट लिखा है। तो यदि हम लोग को यहाँ से रेजिस्टेंस पता चल जाता तो रेजिस्टेंस यदि यहाँ पर इस रेजिस्टेंस का उपयोग हम लोग यहाँ पर कर लेंगे तो फिर हम लोगों को यहाँ पर पावर आसानी से निकल जाएगा। तो आर जानते हैं आप कैसे निकाला जाए, तो इसके लिए हम लोग जानते हैं कि P का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V square upon R. तो यहाँ पर हम लोग V1 भी लिख सकते हैं और यहाँ R हम लोग को निकल जाएगा। तो R is equal to क्या हो गया, V square upon P, और ये क्या हो गया आपका 220 ट्वेंटी इंटू टू वोल्ट, वोल्ट आपको लिख देना है, अपॉन 100 वाट हो गया। और ये क्या हो जाएगा आपका 484 ओम, ये रेजिस्टेंस हो गया। मतलब ये जो बल्ब है उसका रेजिस्टेंस क्या हो गया, 484 ओम आपका हो गया। अब यहाँ से हम लोगों को देखना है कि इस बल्ब को हम लोग किस पे ऑपरेट कर रहे हैं, 110 वोल्ट पर ऑपरेट कर रहे हैं। तो जब इसको 110 वोल्ट पर ऑपरेट किया जाएगा तो हम लोग यहाँ पर V2 क्या हो जाएगा आपका 110 वोल्ट हो गया, और ये जो रेजिस्टेंस हो गया वो क्या हो गया 484 ओम हो गया। तो यहाँ पर हम लोग यदि इसी फॉर्मूला को फिर से लिखें तो P is equal to क्या हो जाएगा V square upon R, और ये V square क्या हो जाएगा अभी 110 इंटू वन टेन अपॉन 484, और इसको आप काटेंगे तो ये हो जाएगा 44 और यहाँ से यहाँ हो जाएगा 4, तो ये हो जाएगा 100 अपॉन फोर और ये हो जाएगा 25 वाट। तो इस प्रकार से आप इसको आंसर कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, two conducting wires of the same material of equal lengths and equal diameters are first connected in series then parallel. तो यदि यहाँ बताया गया कि दो रेजिस्टेंस लेना है जिसका लेंथ क्या है इक्वल है, साथ ही साथ मटेरियल भी क्या है इक्वल है और डायमीटर्स भी क्या है इक्वल है, मतलब डायमीटर यदि इक्वल है तो उसका एरिया भी क्रॉस सेक्शन का क्या हो जाएगा इक्वल हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि दोनों का रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। मतलब ये मान लीजिए कि एक रेजिस्टर है और यहाँ पर एक और दूसरा रेजिस्टर है, तो इन दोनों का रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा सेम हो जाएगा। तो क्या बोला गया है, पहले तो इसको सीरीज में जोड़ना है और फिर इसको किसी में जोड़ना है पैरेलल में जोड़ना है। तो जब सीरीज में जोड़ा जाएगा तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम लोग को निकाल लेना है और जब पैरेलल में जोड़ा जाएगा तो उसके इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेना है। और उसके बाद यहाँ जो, जो दोनों कॉम्बिनेशन है उसमें जो हीट प्रोड्यूस हो रहा है उसका हम लोगों को क्या निकाल देना है, रेशियो निकाल देना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, पहले यदि सीरीज में, में इसको जोड़ा जाए तो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, तो आप जानते हैं कि R is equal to क्या हो जाएगा आर प्लस आर, तो ये हो जाएगा आपका टू are, to are. और यदि इसको पैरेलल में जोड़ा जाए, पैरेलल में जोड़ा जाए तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन are, यहाँ पर आर डैश कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा one upon R plus one upon R, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू अपॉन आर. तो यहाँ पर आर डैश क्या हो जाएगा आपका आर अपॉन टू. इस प्रकार से आपने देखा कि शुरू में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या हो जा रहा है टू are के बराबर हो जा रहा है और बाद में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या हो जा रहा है आर बाय टू के बराबर हो रहा है। तो पहले केस में और दूसरे केस में हम लोगों को एच वन और एच टू निकाल देना है। तो एच वन और एच टू का फॉर्मूला आप जानते हैं। तो एच का फॉर्मूला क्या होता है, एच का फॉर्मूला यदि आपने याद किया तो आई स्क्वायर आर टी, ये मैंने बताया है, ये भी क्या हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी हो जाएगा। तो मान लीजिए ये हो गया पैरेलल और ये क्या हो गया सीरीज। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा आई स्क्वायर आर टी इसका फॉर्मूला है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न में यह बोला गया है कि having the same potential difference, इन दोनों को एक ही पोटेंशियल डिफरेंस में रखा गया है, तो एक ही पोटेंशियल डिफरेंस के बीच रखा गया है। इसका मतलब यहाँ पर हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस का यदि फॉर्मूला ले लें तो ये लिख सकते हैं V square upon R square into R T, और यहाँ भी लिख सकते हैं H two is equal to V square upon R into R square, ये हो गया इंटू टी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आर से आर कट जाएगा, आर से आर कट जाएगा, ये हो गया V square upon R into T, और ये एच टू क्या हो जाएगा आपका, एच टू क्या हो गया V square upon R into क्या हो गया ये टी। तो H1 और H2 का हम लोगों को रेशियो निकालना है, तो यदि हम लोग ये इक्वेशन वन मान लें और इसको इक्वेशन टू मान लें तो या तो इक्वेशन वन अपॉन टू करेंगे या जैसे मैंने आपको वैसे कर सकते हैं, यानी कि इक्वेशन टू से वन को भी डिवाइड किया जा सकता है। तो यदि हम लोग एच वन बटा एच टू कर दें तो क्या हो जाएगा आपको V square upon R T बटा क्या हो गया V square upon R into T. लेकिन यहाँ पर यदि हम लोग आर यहाँ देख रहे हैं तो आर का मान सीरीज में क्या हो गया टू आर है, और यहाँ पर इसका मान क्या है आर अपॉन टू है। तो इसको हम लोग देख के चलेंगे तो यहाँ पर इसको यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो H one upon H two इसको हम लोग लिख सकते हैं, या टी से टी कट जाएगा, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कट गया, आर से आर कट गया, तो ये हो गया वन बाय टू अपॉन, यहाँ पर ये देख सकते हैं ये टू नीचे है तो टू ऊपर आ जाएगा, इंटू टू हो जाएगा। इसका मतलब H one upon H two क्या हो जाएगा, ये वन बाय फोर हो जाएगा। इसका मतलब एच वन बटा एच टू या फिर H one upon H two को हम लोग क्या लिख सकते हैं वन अपॉन फोर। तो इस प्रकार से ये आपका रेशियो निकल गया दोनों के हीट का। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ेंगे, क्योंकि बहुत लंबे लंबे क्वेश्चंस हो रहे हैं। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।